हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो जब भी आपका pizza खाने का मन करे तो इस cheese paratha को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये आपको और आपके बच्चे को बहुत ही पसंद आएगा। और इसे आप अपने बच्चों को Tiffin के लिए भी बना सकते हैं। ये झटपट से बन भी जाती है, बहुत ही कम समय लगती है इसे बनाने में। तो चलिए देर न करते हुए इस रेसिपी को झटपट से बना लेते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर इस तरीके के एक बर्तन लेंगे। इसमें डाल देंगे एक कटोरी से थोड़ा कम गेहूं के आटा और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको सॉफ्ट डो लगा लेंगे। तो यहाँ पर गेहूं का आटा अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। आप चाहे तो आटा में यहाँ पर थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आटा में कुछ नहीं डाली हुई, सिर्फ पानी डालकर इसको हम डो बना लिया हो। अब हम इसको ढककर पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ पर कुछ सब्जियाँ लेंगे। सब्जियाँ को हमने पहले ही से पानी से अच्छे से साफ कर लिया है। अब हम इसको बारीक से काट लेंगे। तो यहाँ पर आप अपने मनपसंद सब्जियाँ इसमें डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ पर सब्जियाँ में टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च, कैबेज और ग्रीन चिली ले लिया है। इन सभी सब्जियाँ को इसी तरीके से बारीक से हम काट लेंगे। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर सब्जियाँ को बारीक से ही काटेंगे। तो फ्रेंड्स, ये पराठा बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनकर तैयार होती है और आप एक बार इस पराठा को बनाकर खा लिया तो pizza खाना भूल जाओगे। सभी सब्जियाँ को काट कर तैयार कर लिया है। अब हम एक मिक्सी बाउल लेंगे। सभी कटी हुई सब्जियाँ को हम मिक्सी बाउल में डाल देंगे। साथ में थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, इसका फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है। अब चीज़ को हम इसमें ग्रेट करके डाल देंगे। नमक इसमें ध्यान से ही डालनी है क्योंकि चीज़ में भी नमक होती है। तो यहाँ पर चीज़ आप कोई भी वेराइटी के डाल सकते हैं। तो चीज़ हमने यहाँ पर एक कटोरी के करीब ग्रेट करके इसमें डालेंगे। अब एक चम्मच की सहायता से इन सभी को हम मिला लेंगे। तो ये हमारा मिक्सर बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। और इधर डो को रखे हुए 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब इसको हम एक बार फिर से अच्छे से मिला लेंगे ताकि डो सॉफ्ट हो जाए थोड़ा। डो को तीन से चार मिनट मिलाने के बाद डो अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसको हम छोटी-छोटी लोई बना लेंगे और सूखी आटा लगाकर इसको रोटी की तरह बेल लेंगे। तो हमने यहाँ पर एक रोटी बनाकर तैयार कर लिया है। इसे हम साइड में रख देते हैं। दूसरा रोटी भी हम सेम तरीके से बना लेंगे। तो इसी तरीके से हम चार रोटी यहाँ पर बना लेंगे। अब हम यहाँ पर एक रोटी लेंगे। अब हम रोटी के ऊपर pizza सॉस लगा देंगे। रोटी को बीच में अच्छे से लगा देंगे और साइड के किनारे छोड़ देंगे थोड़ा-थोड़ा। pizza सॉस लगाने के बाद इसमें सब्जियाँ और चीज़ का जो मिक्सर बनाकर रखी थी वही मिक्सर इसके ऊपर डाल देंगे। रोटी के ऊपर अच्छे से मिक्सर डालकर इसको हम अच्छे से फैला देंगे। अब हम रोटी के साइड साइड से पानी लगा देंगे। चारों साइड से अच्छे से पानी लगा देंगे। उसके बाद इसके ऊपर से दूसरा रोटी डाल देंगे और इसको चारों साइड से अच्छे से दबाकर इसको हम चिपका देंगे अच्छे से। और इस तरीके से फोल्ड लेंगे और इस तरीके से इसको हम शेप दे देंगे हल्के हाथों से दबाते हुए।
ये पराठा बनकर तैयार हो गया है। अब इसको चलते हैं सीखने के प्रोसेस में। पैन को हमने पहले ही से अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें पराठा डालकर इसको अलटते पलटते हम सीकेंगे। अभी हम इसमें तेल घी कुछ नहीं डालेंगे, सूखा ही ऐसे ही अलटते पलटते अच्छे से सीख लेंगे। ऐसे सूखा सीखने से क्या होता है, पराठा अच्छे से फूलते हैं। पराठा अच्छे से सीख जाने के बाद उसके बाद इसमें हम घी लगा देंगे। तो यहाँ पर पराठा को आप तेल में भी बना सकते हैं, बटर में भी बना सकते हैं। घी लगाकर इसको अच्छे से अलटते पलटते फिर से सीख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसी तरीके से दबाते हुए पराठा को अच्छे से पका लेंगे और पराठा के किनारों को भी इसी तरीके से दबाते हुए अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पराठा बहुत ही अच्छे से सीख गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और दूसरा पराठा भी हम सेम तरीके से बना लेंगे। सेम उसी तरीके से pizza सॉस लगा देंगे और बीच में स्टफिंग डाल देंगे। स्टफिंग डालने के बाद इसको अच्छे से फैला देंगे और ऊपर से दूसरा रोटी लगा देंगे और इसी तरीके से डिजाइन बना लेंगे। तो ये हमारा दूसरा पराठा भी बनकर तैयार हो गया है। चलिए इसे भी अब सीख लेते हैं। इसको भी सेम तरीके से मीडियम फ्लेम में अलटते पलटते अच्छे से पका लेंगे। घी डाल देंगे। घी डालकर भी अच्छे से अलटते पलटते अच्छे से किनारों को इसी तरीके से दबाते हुए पका लेंगे। तो यहाँ पर पराठा अच्छे से सीख गया है, इसको हम अब निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोनों पराठा हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे चलिए काट कर दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया है और सब्जियाँ भी अच्छे से पक गए हैं और पराठा दिखने में भी बहुत ही सुंदर लग रही है। ये पराठा pizza से भी बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। ये दूसरा पराठा भी काट कर दिखा रही हूँ, देखिए इसके अंदर का सब्जियाँ जो है वो अच्छे से पक गया है और चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो आप सब भी इस पराठा को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और आप इसे बच्चों को Tiffin में भी दे सकते हैं। और इस पराठा को आप एक बार बनाकर खा ली तो आप pizza खाना भूल जाओगे। तो फ्रेंड्स आप सब भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आज का ये वीडियो आप सबको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।